सो हेलो दोस्तों, मेरा नाम Dhananjai है, ये Physifin channel है। Corporate sales, marketing and finance से रिलेटेड वीडियोस बनाता रहता हूं। आप लोग अगर channel पे पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करिएगा। आज मैं बात करने वाला हूं sales की। sales में बेसिकली अगर आप पहले ही, अगर आप sales गाय हैं या sales मैनेजर हैं या sales के टॉप बॉस हैं और आप अपनी टीम में आपको लगता है कि बहुत अच्छी परफॉर्मेंस नहीं चल पा रही है, जो, जो ग्राउंड लेवल की टीम है, जो you know direct front desk की टीम है या those who are directly interacting with the customer, वहाँ पे डीलिंग बहुत अच्छी नहीं हो पा रही, क्लोजर नहीं हो पा रहा है, क्लोजर हो रहा है but at very you know low level पे हो रहा है, जो आपके थ्रेशोल्ड से भी कभी-कभी नीचे चला जा रहा है, तो कहीं ना कहीं कंसर्न है। तो इस वीडियो में मैं कुछ पॉइंट एड्रेस करूंगा जो आपको हेल्प करेगा। This video is even useful for those who are running their own business छोटे लेवल पे, those who are you know working under corporate या छोटे मोटे बिजनेस हाउसेस पे वो काम कर रहे हैं, तो सबके लिए वीडियो फायदा होगा। छोटा वीडियो होगा, पाँच छः मिनट, I hope इससे ज़्यादा नहीं लूँगा, तो आप लोग आखिरी तक जरूर देखिएगा और कमेंट प्लीज़ करके बताइएगा। कई बार हम क्लोजर जब करते हैं तो एक प्रेशर होता है ऊपर से, ऑफकोर्स होना ही चाहिए। प्रेशर की वजह से हम क्लोजर में डर की वजह से, प्रेशर हमारे ऊपर आया, हम डरे हुए हैं, कस्टमर हमसे ना चला जाए, डील ना खराब हो जाए, इतनी मेहनत कर रखी है, इतना फॉलोअप कर रखा है, तो ऐसे केस में हम एक डिस्ट्रेस सेल कर लेते हैं या डिस्ट्रेस अपने आप को रिप्रेजेंट करते हैं, उससे सामने वाला जज कर लेता है कि ये बंदा कम पैसे में आ जाएगा, कम पैसे में हमें ये सामान दे देगा। वहाँ पे आप डिस्काउंटेड प्राइस दे देते हो। डिस्काउंटिंग हमेशा <clears throat> किसी को भी अगर आप ऑफर करते हो तो एक तरह से वो एहसान हो, उससे उसका कुछ टेस्टिमोनी लो, उससे उससे कुछ रेफरेंसेस लो, उससे उस कमिटमेंट लो, पॉसिबल हो तो कुछ रिटर्न में लो, रिटर्न रिक्वेस्ट लो। ऐसा करने से आपका जो सेल होगा सामने वाले बंदे को लगेगा मैंने बेस्ट रेट ले लिया, और आपको लगेगा कि इसको मैंने एक एहसान दे दिया, एंड ऑफकोर्स ये अगर कुछ नहीं देगा तो एटलीस्ट बुराई तो नहीं करेगा, thank you ही बोलेगा मेरे को। ये जरूरी है। कभी भी सेल में आपको मैं ये रेफरेंस दे दूंगा, दो कस्टमर और लेके आऊँगा, वो कर दूंगा, ये कर दूंगा, ये कर दूंगा, इस पे सेल नहीं करिए, इस पे डिस्काउंट मत करिए। वर्स्ट केस मैंने बोला टेस्टिमोनियल लीजिए, तारीफ करवाइए उससे, ऑन रिकॉर्ड करवाइए कि ये प्रोडक्ट अच्छा है, ये है, वो है, हम इनके कस्टमर हैं। यहाँ तक भी सही है क्योंकि वो आप इनकैश करा सकते हैं कहीं ना कहीं। दूसरा, सेल टेक्निक में हमेशा एक, मान लो आपको एक कस्टमर चाहिए per day on an average, तो पांच कस्टमर से ज़्यादा आपको बैकअप रखना पड़ेगा, because twenty percent worst case में कन्वर्जन मान के चलो, एक्सपेक्टेड कन्वर्जन वो भी उनसे जिनसे आपकी बात चल रही है। वर्स प्लान करोगे तो हमेशा बेटर होगा। Plan worse, get better and have your best. ये कैसे हो सकता है? आपने पता चला कि एक ही आपके पास है और वो आपका सेल हंड्रेड परसेंट है, बात हो चुकी है, बस पेमेंट आना है, चेक कटना है या ट्रांसफर होना है। पता चला उस बंदे ने फ़ोन कर दिया या फ़ोन नहीं उठाया पूरे दिन, उसके पास आज पैसे का अरेंजमेंट नहीं हो पाया, आपने अपने बॉस को बोल रखा था एक सेल क्लोज होगा और आप जवाब नहीं देने कंडीशन में है। जब आप बैकअप प्लान करके चलते हैं तो आप एक नहीं उठाएगा, दो नहीं उठाएगा, तीन नहीं उठाएगा, चार नहीं उठाएगा, पांचवा उठा लेगा। और sales हमेशा इमोशनल एंगल भी लाके किया जाता है। कई कई बार आप बड़े you know एक आइडियल सिचुएशन में चले जाते हो, आप बिल्कुल उसको बोलते हो नहीं जी हमें तो कोई ज़रूरत नहीं है सेल की, हमारे पास तो इतने कस्टमर हैं। ये सब एक लिमिट तक तो ठीक है, लेकिन रियलिटी भी कस्टमर को जानना चाहिए। अगर आप उसे बता देते हो कि how important this sale is for you and उसको वैल्यू भी देते हो, एंड पैरेलली आप ये भी बताते हो कि ऐसा नहीं है कि मैं बेच रहा हूँ आपको कोई फ़ायदा नहीं है, you are getting so much benefit of it. ये चीज़ उसको बता के आप अपनी सिचुएशन बताते हो तो यहाँ से कई कई बार सेल निकलने के चांसेस बढ़ जाते हैं। उसको लगता है यार मुझे खरीदना तो है ही, चलो आज मैं इस पे एहसान कर देता हूँ। इसके बदले आप उसको एड ऑन कुछ डिस्काउंट ऑफर कर सकते हो अगर क्लोजिंग जरूरी है तो। डिस्काउंट एक लिमिट में होनी चाहिए, डिस्काउंट ऐसा नहीं होना चाहिए कि ये अल्टीमेट बेचने का हथियार है। अल्टीमेट बेचने का हथियार जो होना चाहिए आपकी प्रोडक्ट होनी चाहिए या आपकी सर्विस होनी चाहिए। अगर ये दोनों आप करके दे रहे हो तो डिस्काउंट एक एड ऑन जब जाता है तो उसको एक एहसान लगता है। तीसरी बात होती है कि फोरकास्टिंग करो। आप अपने पास डेटा से फ्यूचर के लिए प्लान बनाओ और social media या कोई भी मीडिया इसको अल्टीमेट टूल की तरह यूज करो। बता रहा हूं मैं आपको, अपने कस्टमर से व्हाट्सएप पे ऐड रहो, अपने कस्टमर को गुड मॉर्निंग भेज दो। गुड मॉर्निंग से इरिटेट होता है तो कुछ अच्छे कोट्स भेज दिया करो, कभी-कभी कुछ अच्छे अच्छे वीडियोस भेज दिया करो। ये मेरा वाला वीडियो <laughs> मत भेजना उसको। आप उसको जब डेली इंगेज रखोगे किसी ओकेजन पे, किसी you know festival पे या कोई ऑफर पे, और या अपनी कंपनी के अचीवमेंट पे, या उसी की कंपनी उसके सर्विसेज जो कर रहा है या ले रहा है उससे रिलेटेड कोई अपडेट आता है, तो वो आपसे कनेक्टेड फील करेगा। उसके स्टेटस को कभी देख के थम्स अप या कुछ कमेंट कर देना positive, that will help you. Similarly आप अगर फ़ोन उसका नोट कर लोगे और उसके फ़ोन में आपका नंबर अगर सेव हो जाएगा तो आप लोग एक दूसरे के स्टेटस वॉच कर सकते हो। बहुत छोटी टेक्निक है, बहुत हेल्पफुल टेक्निक है। सिमिलरली आप अगर उससे रेफरेंसेस लेते हो, जब एडमिशन क्लोज कर लो, जब आप सर्विस अपनी क्लोज कर लो, जब अपनी सेल क्लोज कर लो, तो उससे जब भी कोई रेफरेंस लेते हो, मांगते हो, तो वो रेफरेंस देगा। कई बार रेफरेंस बोलेगा मेरा नाम मत बताना, कई बार वो आपको लिंक दे सकता है, कई बार आपको कोई कनेक्शन दे सकता है, कई बार किसी ऐसे लोग से मिलवा सकता है जहाँ से आपका सेल का फ़ायदा हो। तो इन सब चीज़ों से आपको फ्यूचर में काफ़ी बेनिफिट मिल सकता है। So it was all, thank you very very much, bye bye, take care.